Welcome to CSC and Tech Guide. और आज जो इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ उसमें ये बताऊंगा कि अगर आप लोग एक CSC centre या जन सेवा केंद्र, जन सुविधा केंद्र, व्हाटएवर कुछ भी अगर आप खोलना चाहते हो, एक ऑनलाइन साइबर कैफे टाइप जो आजकल जन सेवा केंद्र के नाम से मशहूर है, अगर ये खोलना चाहते हो तो उसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट रहती हैं और कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा कितना खर्चा करना है, जगह कैसी होनी चाहिए और एरिया कितना होना चाहिए और आईडीज़ कौन कौन सी ज़रूरत होती है स्टार्टिंग में। क्योंकि मैंने काफ़ी देखे हैं ऐसे लोग जो शुरुआत में जन सेवा केंद्र नया नया शुरू करते हैं और लाखों रुपया लगा देते हैं, लेकिन वो चलता नहीं है उनका। और मेरे ख़ुद के जानने वाले 5-6 लोग थे, मैंने उनको बताया भी था ये ना करो वो ना करो, लेकिन इंसान के पास जब पैसा होता है तो फिर वो किसी की सुनता नहीं है। तो बहरहाल वो आखिरी में उन्हें पूरा अपना जितना का सामान लेना होता है वो सब बेच दिया। तो वही सब मैंने देखा और लोगों को समझा, और आज टाइम ऐसा आ गया है कि 4-5 सालों से मैं जन सेवा केंद्र चला रहा हूँ। काफ़ी लोग आके मुझसे पूछते हैं कि जन सेवा केंद्र कैसे चलाऊँ, क्या चलाऊँ, कितना इन्वेस्टमेंट करना है, क्या करना है। तो सबको अलग अलग बताने से बेहतर है मैंने सोचा कि यार ख़ुद इसका वीडियो ही बना दूँ। तो टाइम ज़्यादा ना बर्बाद करूँ आप लोग का, फिर कहोगे यार ज़बरदस्ती हल्का कर रहे हैं। <laughs> तो खैर, सबसे पहले जो हमको देखना होता है वो देखना होता है एरिया कि <coughs> ये कि जन सेवा केंद्र अगर आप शुरू करने जा रहे हो तो उसका एरिया कितना होना चाहिए, प्लस एरिया कौन सा होना चाहिए। एरिया से मुराद ये है कि कैसा, मतलब वो बिलो पॉवर्टी वाला एरिया हो या लिटरेट, लिटरेट मतलब पढ़े लिखो वाला एरिया, ठीक, ये है। तो ये आप लोग को ध्यान रखना है। और जन सेवा केंद्र खोलने के लिए मेरी जो राय है वो ये है कि बिलो पॉवर्टी वाला एरिया देखो, जहाँ पर गरीब आबादी हो, जाहिल हो, लिटरेसी रेट कम हो। वजह बता दूं उसकी, ये पढ़े लिखे होते हैं तो वो बहुत कानून समझाते हैं, फोटोकॉपी 1 रुपये की कर ली, 2 रुपये की कर ली, और वो लोग अवेयर होते हैं। जैसे टिकट बनाते हो वगैरह, तो टिकट में अगर आप एक्स्ट्रा चार्ज ले लोगे 40-50 रुपये, तो काफ़ी लोग अक्लमंद होते हैं जो खुद मोबाइल से टिकट बना सकते हैं। तो वो बाद में वो सवाल जवाब बहुत करते हैं कि अरे आपने इतना ले लिया, ये ले लिया, प्लस pan card है और आई जाते निवास है। पढ़ा लिखा जो होता है वो इस सबको पता होता है कि pan card में 97 रुपीज़ कटते हैं, आई जाती निवास में 20-30 रुपये कटते हैं। ज़्यादातर मेजॉरिटी में लोगों को पता होता है। ये बिलो पॉवर्टी के एरिया जो होता है इन लोग को बेचारों को पता नहीं होता है, ये आपके मोहताज होते हैं, आप इनसे जो समझा दोगे कर लोगे, प्लस ये लोग आपकी सुन लेते हैं। और दूसरी चीज़ या सबसे मेन चीज़, या गरीब की मदद हो जाती है तो उसमें ख़ुद भी अच्छा अंदर से लगता है। और ये पढ़े लिखे जो हमारे काबिल लोग होते हैं ये बहुत ज़्यादा ही ओवर स्मार्ट बनते हैं। तो <coughs> इसमें मेरी राय ये रहेगी कि बिलो पॉवर्टी का एरिया जो होता है, ठीक, जहाँ पर लिटरेसी रेट कम हो, वहाँ पर गली कूचे में जन सेवा केंद्र हमेशा जो खोलो वो हमेशा मतलब जो गली कूचे जो होते हैं, गली का एरिया है, बस मतलब रोड चलता हुआ हो, ये भी नहीं कि एकदम नुक्कड़ में बैठ जाओ, तो वहाँ पर करो ये, ठीक। ये हुआ एरिया की बात। दूसरी जो बात होगी, शॉप कितनी बड़ी हो, तो उसके लिए यार कि शॉप की साइज़ कम से कम स्टार्टिंग में 12 बाई 12 की शॉप हो तुम्हारी। 12 बाई 12 की शॉप जो होती है वो कम से कम नहीं तो 2 से 2,500 रुपये किराए पे मिल जाती है, और कम ही रखो। मैं फिर ये बता रहा हूँ कि जन सेवा केंद्र शुरू करने जा रहे हो तो कम से कम रखो स्टार्टिंग में। अब ये भी नहीं कि ढाबली खोल के बैठ जाओ, कम से कम 10 बाई 10 की हो, 10 बाई 12 की हो, ऐसा हो, ठीक है। तो ये भी लिख दूँ यहाँ पर शॉप साइज़, अरे यार रखो shop size should be 12 into 12। Shop size जो हो वो 12 बाई 12 का हो शॉप। अब इसके बाद जो आती है मेन चीज़ इन्वेस्टमेंट, इसमें थोड़ा तवज्जो दिएगा इस बात पे, इन्वेस्टमेंट कि क्या इन्वेस्ट करें, कितना इन्वेस्ट करें, क्या क्या खर्चा करें। तो यहाँ पर ज़रा एक बात आती है, ठीक है, अरे छोड़ो हटाओ, ठीक। तो पहली चीज़ जो होती है, आप एक फर्नीचर लोगे, फर्नीचर बोले तो एक काउंटर टाइप जो होता है, काउंटर, एक काउंटर ले लो, ठीक है, जो आपको अप्रॉक्स पड़ जाएगा कम से कम नहीं तो 1500 से 2000 का आपको एक काउंटर पड़ जाएगा, ठीक। ये हुआ आपका। उसके बाद ये काउंटर वगैरह हो गया, ठीक। कुर्सी वगैरह अगर आप चाहते हो कि सामने कुर्सी वगैरह रखना है या बेंच वगैरह रखना है कस्टमर के लिए, तो बेंच भी ले लो। बेंच या कुर्सी अप्रॉक्स मैक्सिमम ले लो 1000 रुपये की, मैक्सिमम बता रहा हूँ मैं, वैसे 300-400 में काम हो जाता है <coughs> बेंच या कुर्सी, ठीक। अब दुकान बना रहे हो तो उसके बैनर वगैरह जो होते हैं, बैनर है और जो उसकी पोस्टर वगैरह जो होते हैं, बैनर पोस्टर वगैरह, इन सब में खर्चा मान लो कि तुम्हारा अप्रॉक्स 1000 रुपये ले लो, ठीक। ये मैं मैक्सिमम लेके चल रहा हूँ, वरना फिर ये मैक्सिमम जो ये जो होते हैं जो बैनर वगैरह, ये अगर बहुत हाई पे चाह रहे हो, जो जिंदल और स्टार की क्वालिटी होती हैं तो वो सब हाई पे होती हैं बहुत। और ज़्यादा नई दुकान खोल रहे हो तो 4 बाई 6 का बनवाओगे, बैनर बाहर टांगोगे, 4 बाई 6 का अंदर टांग लोगे, बाहर वर्क सजाना को सजा लोगे, 1000 रुपये मैक्सिमम। अगर एंगल वगैरह लगवाओगे इसमें, लोहे का एंगल वगैरह, वरना जो दुकान लोगे तो उस दुकान पे एंगल लगा होता है, तो उसी का उखाड़ के लगा लेना, काफ़ी फर्जी खर्चा करो, ठीक है। ये हो गया। अब क्या आया मेन चीज़, आपके औजार, आपके हथियार, ये हमारा कंप्यूटर, ठीक। कंप्यूटर कैसा लो, तो यार मैं बता दूं अपना जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ 3-4 सालों से, मेरा जो है वो है डुअल कोर पे, ठीक, और 2.8 गीगाहर्ट्ज़ वाला सिस्टम है मेरा, ठीक, with 1 TB hard disk and 4 GB RAM। 1 TB hard disk मैंने अभी एक्सटेंड की है और 2 गीगाहर्ट्ज़ मेरा एक सिस्टम है, और दूसरा सिस्टम जो मेरे पास है वो 3.0 गीगाहर्ट्ज़ का है, ठीक, डुअल कोर। ये देख लो कि इसमें मेरा काम चल रहा है। अब ये जो पूरा सिस्टम तुम्हारा पड़ेगा <coughs> ये पड़ेगा सिस्टम तुम्हारा, इसमें तुम्हारा अगर तुम गीगाबाइट का बोर्ड होता है, ये तुम्हारा गीगाबाइट का बोर्ड, ये तुम्हारा अप्रॉक्स पड़ जाएगा 2200 रुपये का, जो रेट चल रहे हैं अभी, ठीक। प्रोसेसर सेकंड हैंड ले लेना, मिल जाता है सेकंड हैंड, ये पड़ेगा 300 रुपये का, चौंकना मत, 300 रुपये का प्रोसेसर मिलता है सेकंड हैंड बता रहा हूँ। 2.3 लो, 2.8 लो, 3.0 वो ले लो, ठीक, ये हो गया। अब इसके बाद दुनिया भर का कैबिनेट है, ये कैबिनेट और रैम और दुनिया भर का सब मिला के कैबिनेट रैम ले लो तुम 600 रुपये की रैम ले लो, और कैबिनेट ले लो तुम 1000 रुपये का, ठीक। ये सब तुम्हारा कैबिनेट रैम हो गया और हार्ड डिस्क वगैरह तुम्हारी सब कर लोगे। चलो लिख दो लगा हार्ड डिस्क 5000 की हार्ड डिस्क ले लो, ठीक। मतलब ऑल टोटल आपका 10,000 रुपये का एक सिस्टम तैयार हो जाएगा। System will get ready at 10,000। 10,000 में आपका सिस्टम तैयार हो गया, बेहतरीन सिस्टम, ठीक है। अगर आप लोग गांव के हो या कहीं के हो तो लखनऊ का जो है नाजा मार्केट है, वहाँ पर ये सब सामान आपको मिल जाएगा, क्योंकि बाहर के लोग यहीं पर आते हैं, गांव के लोग जो होते हैं वहीं आते हैं, सेकंड हैंड सब मिल जाता है। लेकिन मेरी चीज़ बात बता दूं, बोर्ड जो है, board always take original, don't go for Chinese board. कभी भी 10 लोगों की राय लेना, पर मेरे भाई तजुर्बा है मेरा, क्योंकि मैंने कंप्यूटर का काम भी करा है। चाइनीज़ बोर्ड को मत लेना, हमेशा गीगाबाइट का है या G41 board, Zebronics का बोर्ड कोई भी ले लेना, चाइनीज़ बोर्ड मत लेना। दूसरी चीज़ सेकेंड हैंड बोर्ड मत लेना, क्योंकि ये कैंसर होते हैं, जो डैमेज बोर्ड होते हैं कैंसर होता है ये। एक बार आपने बनवाया उसे ज़िंदगी भर बनवाते रहेंगे आप। बोर्ड ख़राब हो तोड़ के फेंको, नया ले लो, और बोर्ड वैसे ख़राब नहीं होते हैं, 10-10 साल चलते लोगों के बोर्ड, अगर आप उसको अपने बच्चे की तरीके पालो, ठीक है। <coughs> तो ये आपका हो गया पूरा, ठीक। अब क्या बचा आपका, प्रिंटर। चलो ज़रा चाय पी लूँ ज़रा 2 मिनट।
अब है आपका प्रिंटर। देखो भाई, एक होता है L805, ये तुम्हारा L805 और ये है तुम्हारा HP 1005। ये तुम्हारा है मल्टी फंक्शन विद कलर, ठीक। ये है only black and white, but ये मल्टी फंक्शन है और ये भी मल्टी फंक्शन है, ठीक है, मल्टी फंक्शन प्रिंटर, ठीक, ये भी है। इसके रेट जो हैं ये तुम्हारा मार्केट में कम से कम 18 से 20 हज़ार के आसपास होगा, ठीक। ये जो है ये भी तुम्हारा 17 से 18 हज़ार का हो गया है। जब मैंने लिया था तब 12 हज़ार का था। तो एप्सन L805 ही लेना, इनको मत लेना, क्योंकि ये सिर्फ ब्लैक एंड वाइट के लिए है और फोटो कॉपी वगैरह के लिए काम आता है ये। लेकिन अगर खाली ये लोगे और साथ में एक और ले लोगे तो नुकसान उठाओगे। फिर मैं बता रहा हूँ कि वीडियो का पर्पस यही है कि तुम लोग एक चीज़ से सोच लो, समझ लो कि कैसे खर्चा करना है, कहाँ खर्चा करना है पैसा, कितना खर्चा करना है, इन्वेस्टमेंट सही करना। ये वाला प्रिंटर ले लेना, <coughs> ये तुम्हारा, इसमें तुम्हारा सब हो जाएगा, फोटोकॉपी, स्कैनिंग और प्रिंट आउट है, कलर प्रिंट आउट है, सब हो जाएगा। सबसे बड़ी चीज़ बता दूं, इसमें तुम्हारा PVC card print हो जाता है, PVC card print इसमें हो जाता है इस वाले में L805 में। और जैसे हम लोग वोटर कार्ड है, सॉरी वोटर कार्ड का pan card है, आधार कार्ड है और ये आयुष्मान कार्ड है, Labour card है, ये सब अगर प्रिंट करने होते हैं कार्ड में तो ये प्रिंटर बेस्ट है। वीडियोस वगैरह हैं यूट्यूब में, L805 का देख लेना। HP एक टाइम पे सस्ता था जब, तब मैं इसको रिकमेंड करता था, लेकिन अब ये बहुत महंगा हो गया है क्योंकि ये डिमांडिंग बहुत हो गया है। जिसको देखो कि इसमें कार्ट्रिज बहुत होती है, एक बार भराओ 3 महीने चलाओ, लेकिन ये सिर्फ ब्लैक एंड वाइट है। अगर फोटोकॉपी का काम बहुत आता है तो भाई ये ले लेना, लेकिन शुरुआत के लिए मैं रिकमेंड यही करूँगा L805, क्योंकि एप्सन की रिसेल वैल्यू बहुत है। अगर इसको बेचोगे बाद में तो सही बिकेगा। बिजनेस शुरू करने से पहले एक चीज़ दिमाग में ये लेकर चला जाता है कि अगर मैं इसको कल बेचता हूँ तो फिर या कैसे को इंसान भाई शुरुआत करता है तो सोचता नहीं है भाई, इंसान यही सोचता है कि मेरा बिजनेस बढ़ेगा, मैं ये करूँगा, लेकिन एक तरफ एक थोड़ा सा लेके भी चलना चाहिए, अगर नहीं हुआ तो ठीक। तो शुरुआत में आके झोंक मत देना कि ये भी ले लिया वो भी ले लिया, काम कुछ नहीं हो पा रहा है, रखे रखे मशीन ख़राब हो गई, ठीक ठीक है। <clears throat> प्रिंटर हो गया, ठीक। तो प्रिंटर ले लोगे तुम एप्सन, ठीक है, ये ले लिया आपने। अब क्या आया आपका, चलो ये आपने ख़रीद लिया सब। अब हम बात करते हैं मेन हमारी कहाँ गई, हाँ, अब हम बात करते हैं मेन आईडी की। आईडी कौन सी लेनी है आपको? आईडी एक होती है CSC की एंड e district, ये दो आईडियाँ होती हैं काम चलाने के लिए। लेकिन I would like to recommend you, recommend मैं यही करूँगा, शुरुआत के 6 महीने, शुरुआत के 6 महीने किसी से काम करा लो, मतलब शुरुआत के 6 महीने किसी के आईडी इस्तेमाल कर लो। जैसे CSC की आईडी में दिखाई दे रहा कैसी होती है, मेरे पास खुद की है आईडी, ये CSC की आईडी होती है, ठीक है। <clears throat> ये मेरे पास कोई पुरानी आईडी है, 2017-16 की आईडी है। तो ये होती है CSC की आईडी। इसको ख़रीदने के लिए यूट्यूब में वीडियोस पड़े हुए हैं, ना हो तो बता दूंगा। टेक का एग्ज़ाम देना होता है, फॉर्म भरना होता है, पूरा क्लियर हो जाता है। 1450 रुपये का फॉर्म भरना होता है, ये CSC की आईडी मिल जाएगी। इसमें सारे काम होते हैं, आधार का है, आधार का पैन, आधार वाला काम लॉन्च हुआ है अभी, तो चाहो तो वो भी हो जाएगा इसमें, वो अलग टॉपिक है। Aadhaar, PAN card, voter card और Labour card, टिकट, इसमें टिकट का पोर्टल भी है और सब बहुत है, मतलब एक टाइम पे तो कुछ नहीं था। और सबसे बड़ी चीज़ ये देखो, ये है Digipay वगैरह जो है, ये पैसे वगैरह निकालना अकाउंट से, Digipay ये है। और बैंक मित्र, बैंक मित्र एक चीज़ होती है जिसमें मतलब आप लोग अपने आपको CSC की तरफ से बैंक मिल जाएगा, एक मिनी ब्रांच। अब वो आपके नसीब के ऊपर है कि आपको कौन सा बैंक मिलता है, SBI, ICICI, HDFC। मेरे पास तो खैर HDFC और ICICI दोनों ही हैं। ये पूरा आपका ये CSC की आईडी है। ये हमारी होती है e district की आईडी, ये देखो ये होता है e district लॉगिन, ठीक। तो शुरुआत में काम करने के लिए किसी से आईडी उधार ले लो या ख़ुद काम करना पहले सीख लो। और रही e district की बात, e district की भी आईडी किसी से ले लो और काम कर लो या आउटसोर्स कर लो। और ये चीज़ देखो होती है यहाँ पर e sathi, मेरा जो पेज है ये वाला, इसी पेज में मैंने काफ़ी मेंशन करा हुआ है। e sathi से आई जाति निवास कैसे बनाओ, Labour card कैसे बनाओ, सब कुछ मैंने दे रखा है। तो शुरुआत के 5-6 महीने 8 महीने ऐसे काम चलाओ, लेकिन आईडी ले लेना, ठीक है। e district की आईडी ले लेना बाद में, जब तुम्हें लगे कि हाँ भाई काम अच्छा चल रहा है तो आईडी वगैरह ले लेना। ये साइट भी नहीं चलती इसकी, बहुत रोती है साइट। <coughs> खैर, तो ये हो गया आपका, ठीक। CSC और e district की आईडी में एक आईडी जो आपको बेहतर लगे वो ले लेना, बाद में लेना, शुरुआत में मत लेना, ठीक है।
ये सब हो गया आपका पूरा। और बता दूं CSC की आईडी जो है वो 1450 की है। और जो CSC जो e district की आईडी है, e district की आईडी यार देखो उसकी फ़ीस तो होती है 5000 रुपये, पर वो ले जा करके लोग दिलाते हैं आईडी, महंगी पड़ती है, वो कम से कम 15-20 हज़ार की आईडी पड़ती है। तो वो देख लेना आप लोग अपने जुगाड़ से, जब इतना बड़ा काम करोगे 6 महीने बाद तो इतना अंदाज़ा आपको मिल ही जाएगा कि आईडी मिलनी कैसी है, ठीक है। हो गया पूरा काम, ठीक है। इन्वेस्टमेंट पूरा लिखा हुआ है, कैसे ये करना है मैंने बता दिया है। और फिर बता रहा हूँ कि मैंने ये सब तो अभी लिख के बता दिया है, जिन जिन लोग को मैंने बताया है इस तरीके से काम करो, यकीन मानिए। अब ये मत सोचो कि मैं फेंकम फाकी कर रहा हूँ, उन लोगों ने करा ऐसे माना है, और आज ऊपर वाले की कृपा से बहुत अच्छा मामला चल रहा है उनका। क्योंकि जब पैसा इंसान का कम खर्चा होता है और मुनाफा मिलता है तो अच्छा लगता है, और तुम्हारी तरफ से किसी को अगर कुछ फ़ायदा हो जाए यार, इल्म मिल जाए तो क्या दिक्कत है। और दूसरी चीज़ यार इस काम में बता दूं कि कस्टमर सेटिस्फैक्शन बहुत ज़रूरी है। CSC centre खोल रहे हो, कस्टमर सेटिस्फैक्शन नहीं दोगे मियाँ, याद रख लेना <coughs> तुम्हारे मोहल्ले में 10 दुकानें खुली होंगी, 10 दुकानें खुली होंगी जन सेवा केंद्र की। और आजकल ये कंपटीशन है, लॉकडाउन के बाद से CSC centre इतने खुल गए हैं, जहाँ मैं बैठता हूँ खाली पहले मैं था वहाँ पर, अब मेरे मोहल्ले में 10 दुकानें हो गई हैं। लेकिन वही बात है कि आपका काम बोलता है ना, आपकी दुकान बोलती ना आपकी दुकान का बोर्ड बोलेगा, और ना ही आपकी दुकान की लोकेशन बोलेगी। आप काम कैसा करते हैं, अगर आप गली के अंदर ही बैठेंगे तो लोग आप पास काम करवाने के लिए आएंगे। तो दूसरी चीज़ क्या है, कस्टमर सेटिस्फैक्शन बहुत ज़रूरी है, ठीक। उसको आए तो उसको मतलब ये हो कि हाँ भाई कस्टमर सेटिस्फाई हो गया, कि उसने करा कि हाँ मेरा ये आधार मेरी समस्या है, हाँ वो हो जाएगा, आए जाते निवास कैसे बनना है हो जाएगा, एकदम मोहब्बत से। और ये इंसान मोहब्बत का भूखा होता है तो उसे याद रखना ये बात, मोहब्बत से बात करोगे तो सारे काम हो जाते हैं, ठीक है। तो कस्टमर ये चीज़ मेन पॉइंट है, कस्टमर से मोहब्बत से बात, किसी से बात करो तो तुमसे ही काम कराएगा वो, तुम 2-10 रुपये ज़्यादा भी ले लोगे तो भी काम वो तुमसे करवाएगा, ठीक। तो ये हो गया। और एक बात कह के ख़त्म करता हूँ बात ये अपनी। खैर टोटल बता दूँ पहले कितना हुआ, टोटल दिखा दूँ <coughs> कितना होगा, ठीक है। और वो तो बता ही नहीं दुकान की पकड़ी वगैरह कितना होगा, ये आप लोग अपने हिसाब से डिसाइड कर लेना दुकान की पकड़ी वगैरह क्या होती है, ठीक है। तो अंदाज़ा लगा लो कितना हुआ ये तुम्हारा, क्या हुआ 2000 का वो मान लो, ठीक, 2000 का काउंटर हुआ, 1000 रुपये की बेंच हो गई, 1000 रुपये के बैनर हो गए, 10,000 का सिस्टम हो गया, ठीक, 10,000 का सिस्टम हो गया, 18,000 का प्रिंटर हो गया, ठीक, 18,000 का प्रिंटर हो गया। और आईडी तुम्हारी मान लो 1450 की तुम्हारी आईडी होगी जो बाद में होगा, ठीक। ये देखो 33। अब इसमें अब दुकान की पगड़ी कितनी दोगे क्या दोगे वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है। दुकान की पुताई उताई में वही टोटल मान लो कि दुकान का टोटल खर्चा 50,000 तक आएगा, ऑल ऑफ सॉर्ट्स दुकान का जो टोटल खर्चा आएगा, टोटल कॉस्ट 50,000 मैक्सिमम। और मेरा ये आइडिया रहा है, जितने भी मेरे पास आए थे मैंने सबको यही राउंड ऑफ बताया था और 50,000 से कम ही लगा, ठीक है, 50,000 से कम ही लगता है, इतना नहीं लगता है क्योंकि। और हाँ दूसरी चीज़ यह ये <coughs> इन सब में कुछ प्रिंटर और सिस्टम सेकंड हैंड के लिए मत दौड़ना, please don't go for second hand printers. जानने वाले एक थे वो काबिल बन रहे थे बहुत ज़्यादा, मैंने समझाया था मत करो, तो सेकंड हैंड के चक्कर में उनके 10,000 रुपये घुसे थे, वो हीरो बन करके वो प्रिंटर सेकंड हैंड ले आए थे। तो I hope so कुछ समझ गए होगे पूरा ये क्या है, और तो कुछ प्रॉब्लम इसमें हो, कुछ पूछना हो कैसे करना है क्या है तो पूछ लेना यार, तुम लोग की मदद के लिए ही बैठे हुए हैं यहाँ पर, तभी वीडियो बनाते हैं यार, नींद हराम करके अपने तुम लोग के लिए। और सब्सक्राइब कर दिया करो या लाइक भी कर दिया करो थोड़ा, तो अच्छा लगे कि हाँ यार लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम समस्या हो दिक्कत तो पूछ लेना, और कुछ के चीज़ों के बारे में पता करना हो, अगर कुछ फॉर्म वगैरह भरना हो, कोई पता करना हो तो वही पता कर लेना, ठीक है। तो thanks a lot for watching this video and have a good day, thank you.